ऐसा किसी किताब में, किसी गीता में, किसी रामायन में नहीं लिखा है कि जो सरकार बरसों से चल रही है उसको हमेशा चलना चाहिए हमें भी इस देश में सरकार बनाने का पूरा हक है जो हम हासिल करके रहेंगे और इसके लिए हमें एलक्शन जीतना होगा और एलक्षन जीतने के लिए हमें क्या करना होगा वोट हासिल करने होगे और वोट हासिल करने के लिए हमें क्या करना होगा हमें जनता का विश्वास हासिल करना होगा और जनता का विश्वास हासिल करने के लिए हमें जनता का सरकार पेसे विश्वास हटाना होगा और जन्ता का विश्वास हटाने के लिए हमें क्या करना होगा? ऐसा माहौल पैदा करना होगा कि लोग इस सरकार को निकम्नी, नाकारा और बेकार समझ कर किसी और पार्टी को कुर्सी पर बिठाने पर मजबूर हो जाएं और इसके लिए हमें क्या करना होगा? जानों तरफ बेचैनी खौफ का माहल पईदा करना होगा हर सूबे हर शेहर गाउं में गतलो आम डेकेटी फसाद कराने होंगे जैसे हिंदू-मुस्लिम फसाद, सिक्क और हिंदू फसाद, क्रिचन हिंदू फसाद, मुस्लिम शिया सुनी फसाद, मतलब इतना कतल और खुन और घालत हो, कि लोग घबरा जाए, सरकार की कुछ समझ में नाए, और पुलीस कुछ ना कर पाए और जब देश तहशत और जल्म के आज में जल रहा होगा, तो हम अपने घरों से निकल कर स्टेज पे खड़े होकर सरकार की बुराईया शुरू कर देंगे, और साथ में एक जनता को एहसास दिलवाएंगे, कि अगर कोई उन्हें जल्म और फसाद से बचा सकता है तो वो हम है, हमारी पार्टी है और हमारी पार्टी की बनाई हुई सरकार है, एक्सेलेंट आइटिया, और इसी आइडिया को कामयाँ बनाने के लिए, मतलब खून बाने के लिए हमें पैसा पानी की तरह बाहना होगा, और इसी लिए आज मैंने अमर्जेसी बिटिंग बुलाई है और शेयर के बड़े-बड़े रईसों को तावद दी है तो क्या एरादा है आप लोगों का? पजास लाग जमा हो जाए तो काफी है? फिलाल तो काफी है लेकिन मैं चाहूँगा कि ज्यादा जमा हो जाए तो बहतर है क्योंके आप लोग जानते हैं कि सियासत एक खेट की तरह है और सियासतदान एक किसान की तरह होता है आज इतना बोग है कल उसका हजार गुना पाओगे आज अगर लाग लगाओगे तो कल क पाजबा जबास एक तो जयाँ